नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं अभी NWDA यानी नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी यानी राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी में LDC, UDC, junior engineer की और स्टेनोग्राफर की भर्ती का नोटिफिकेशन अभी जारी किया गया है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने वाले हैं कि NWDA LDC UDC JE का आपका Selection Process क्या रहेगा, NWDA का आपका जो एग्जाम पैटर्न वो क्या होगा, NWDA का Syllabus क्या रहेगा, NWDA की Salary क्या होगी, और भी बहुत सारी बातें जो कि आपके मन में डाउट में वो सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर रहे हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके सारी जानकारी देख सकते हो। अदरवाइज आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करके अपने डाउट और क्लियर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। आज की जानकारी किस चीज़ के बारे में, NWDA Vacancy 2021 का नोटिफिकेशन अभी जारी किया गया है। राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी यानी NWDA ने विभिन्न रिक्त पदों की भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार national water development agency NWDA ने junior engineer, Hindi translator, junior account officer, upper division clerk, upper division clerk stenographer grade second and LDC के बासठ पदों पर आवेदन है वो आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 10 मई से 25 जून 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से NWDA steno LDC UDC JE भर्ती 2021 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम NWDA Vacancy online form 2021 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या रहेगी, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, चयन प्रक्रिया क्या होगी, आवेदन शुल्क क्या होगा और आवेदन कैसे करना आदि के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। चलिए बात कर लेते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में। वैकेंसी डिटेल के बारे में अगर बात करें तो लोअर डिवीजन क्लर्क यानी LDC के 23 पोस्ट है, अपर डिवीजन क्लर्क यानी UDC की 12 पोस्ट है, जूनियर इंजीनियर की 16 पोस्ट है, जूनियर अकाउंट ऑफिसर की 5 पोस्ट है। इसके अलावा अगर बात करें स्टेनोग्राफर की 5 पोस्ट है और हिंदी ट्रांसलेटर की 1 पोस्ट है। तो इस तरह से टोटल 62 पदों के लिए कि आपसे ऑनलाइन आवेदन है वो मांगे गए हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं कि इन पदों के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होगी। तो जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए आपके पास क्या है, डिप्लोमा होना चाहिए सिविल इंजीनियर का। हिंदी ट्रांसलेटर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट और हिंदी और इंग्लिश से क्या आपको क्या है पीजी होना चाहिए। जूनियर अकाउंट ऑफिसर के लिए बीकॉम और साथ में आपके पास 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। यूडीसी यानी अपर डिवीजन क्लर्क के लिए ग्रेजुएशन आपके पास क्या है कंप्लीट होनी चाहिए किसी विषय से। स्टेनोग्राफर ग्रेड सेकंड के लिए 12वीं पास प्लस में स्टेनो, जिसमें कि आपकी 80 वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से आपकी क्या है स्टेनोग्राफर की स्पीड होनी चाहिए।
एलडीसी की अगर बात करें तो बारहवीं पास प्लस में टाइपिंग, जो कि आपकी पैंतीस वर्ड प्रति मिनट की गति से क्या है, आपकी टाइपिंग होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं इन पदों के लिए आयु सीमा क्या होगी। तो आयु सीमा के बारे में अगर बात करें तो एलडीसी, जेई, स्टेनोग्राफर और जूनियर इंजीनियर के लिए आपकी अट्ठाईस से सैंतीस वर्ष आयु हो सकती है, यानी होनी चाहिए। Hindi translator, junior account officer के लिए आपकी इक्कीस से तीस वर्ष आयु हो सकती है। चलिए बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में अगर बात करें तो अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी के लिए आपकी आठ सौ चालीस रुपये फीस रखी गई है। एस सी, एस टी और E W S, P W D और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस है कि आपको भुगतान करना होगा। फीस का भुगतान आपको ऑनलाइन माध्यम से करना है, जैसे कि डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग के माध्यम से आप फीस का भुगतान कर सकते हो। चलिए अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर बात करें तो N W D A J U D C L D C के आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो कब से शुरू हो रहे हैं? दस मई से शुरू हो रहे हैं। लास्ट डेट आपकी पच्चीस जून है, यानी पच्चीस जून से पहले पहले आपको अपना फॉर्म भर के सबमिट कर देना है। चलिए बात कर लेते हैं N W D A J L D C U D C का आपका Selection Process क्या रहेगा। तो इसमें सबसे पहले आपका एक रिटन एग्जाम होगा जो सी वी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर आपका स्किल टेस्ट होगा जो कि सिर्फ एल डी सी और स्टेनो के लिए होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका क्या मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। इन चार चरणों से गुजरने के बाद आपको क्या है ये जॉब मिलने वाली है। तो चलिए बात कर लेते हैं NWDA का आपका जो एलडीसी का एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। तो एलडीसी के एग्जाम पैटर्न के बारे में अगर बात करें तो हिंदी और इंग्लिश के बीस क्वेश्चन आएंगे बीस नंबर के, जीके के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, लॉजिकल रीजनिंग के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, कंप्यूटर लिटरेसी के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बीस क्वेश्चन और बीस नंबर के। तो इस तरह से आपके टोटल सौ क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर का आपका पेपर होगा, यानी प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा। चलिए बात कर लेते हैं NWDA stenographer exam pattern 2021 के बारे में, यानी अब स्टेनोग्राफर के पद के लिए आपका पेपर किस चीज़ का आएगा। इसमें हिंदी और इंग्लिश बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, जीके के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, रीजनिंग के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, कंप्यूटर के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के। इसके भी सौ क्वेश्चन होंगे, सौ नंबर के होंगे। चलिए बात कर लेते हैं NWDA junior engineer exam pattern 2021, यानी NWDA JE का आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा इसमें। तो अगर बात करें तो इसमें इंग्लिश के पाँच क्वेश्चन आएंगे पाँच नंबर के, जीके के आठ क्वेश्चन आठ नंबर के आएंगे, रीजनिंग के आपके सात क्वेश्चन सात नंबर के, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के दस क्वेश्चन दस नंबर के, कंप्यूटर के पाँच क्वेश्चन पाँच नंबर के, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन के पाँच क्वेश्चन पाँच नंबर के, सर्वेइंग के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, जियो टेक्निकल इंजीनियर के चार क्वेश्चन चार नंबर के, फाउंडेशन इंजीनियर के चार क्वेश्चन चार नंबर के, हाइड्रोक्लोरिक के चार क्वेश्चन चार नंबर के, इरिगेशन के, इरिगेशन इंजीनियर के पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह नंबर के। इसके अलावा आपके पास कॉन्क्रीट टेक्नोलॉजी के तीन क्वेश्चन तीन नंबर के और हाइड्रोलॉजी के दस क्वेश्चन और दस नंबर के। तो जेई का आपका पेपर होगा सौ नंबर का होगा, सौ क्वेश्चन है वो इस तरह से आपसे पूछे जाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं NWDA junior accountant exam pattern 2021 के बारे में। तो जूनियर अकाउंटेंट का आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, तो इसमें जीके और सॉरी हिंदी और इंग्लिश दस क्वेश्चन दस नंबर के आएंगे, अर्थमेटिक के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, अकाउंटेंसी के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, ऑडिटिंग एंड इनकम टैक्स के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के, जनरल स्टडी के दस क्वेश्चन दस नंबर के, कंप्यूटर के बीस क्वेश्चन बीस नंबर के। तो इस तरह से आपका सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ ही नंबर के होंगे। तो ये तो हो गया आपका एग्जाम पैटर्न, यानी आपका इस तरह से एग्जाम में, में क्या पेपर आएगा। चलिए बात कर लेते हैं NWDA का आपका जो Syllabus है वो क्या रहेगा। तो जनरल हिंदी का Syllabus की अगर बात करें तो गद्यांश आधारित प्रश्न आएंगे इसमें, तत्सम तद्भव, पर्यायवाची, विलोम, मुहावरे और लोकोक्तियाँ, शुद्ध अशुद्ध वाक्य, संधि विच्छेद, अलंकार और समास, वचन, लिंग और अनेकार्थी और वाक्य के लिए एक शब्द से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं इंग्लिश का Syllabus क्या रहेगा आपका। तो इंग्लिश का Syllabus होगा आपका वो आएगा comprehension, one word, synonyms, antonyms, spelling error, spotting error, grammar, noun, pronoun, adjective, verb, preposition, conjunction, article और इडियम एंड फ्रेज। आपसे क्या ये आपका इंग्लिश का Syllabus होगा जो सभी जो आपकी पोस्ट है उनके लिए इनमें से क्वेश्चन आएंगे। चलिए बात कर लेते हैं लॉजिकल रीजनिंग का Syllabus क्या रहेगा आपका। तो इसमें आएगा आपका analogy, similarity and differences, word building, relation concept, arithmetic number series, semantic series, number series, coding decoding, number coding decoding and classification से संबंधित आपके क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये आपका क्या हो गया रीजनिंग का Syllabus. चलिए बात कर लेते हैं जीके का आपसे क्या क्या पूछा जाएगा। तो जीके का आएगा इसमें आपसे Indian history, Indian geography, scientific research, Indian economy, Indian polity and constitution, award and sports, current affair, India and world की। तो ये आपका क्या आएगा, जीके का आएगा, छोटा सा आपका Syllabus है। चलिए अब बात करते हैं कंप्यूटर लिटरेसी, यानी कंप्यूटर का आपका Syllabus क्या आएगा इसमें। तो इसमें आ जाएगा आपका कंप्यूटर के बारे में आपसे जानकारी पूछ ली जाएगी। Computer organisation including RAM, ROM, file system, input device से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। Computer software, relationship between hardware and software से संबंधित क्वेश्चन आएंगे। Operating system, M S Office, expose of Word, Excel, spreadsheet, PowerPoint, information technology and society, Indian IT act से संबंधित आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके अलावा digital signature, Application of information technology in government for e governance, mobile smartphone information kiosk. तो ये आपका क्या हो गया, कंप्यूटर का Syllabus हो गया। अब बारी आती है आपकी अर्थमेटिक्स में से क्या क्या आपका क्वेश्चन कौन से टॉपिक से आएंगे, तो उसमें आएगा आपका number system, H C F L C M, simplification, decimal fraction, ratio and proportion, unitary method, percentage, time and distance, time and work, profit and loss, average, simple and compound interest, mensuration two D और थ्री डी, अलजेब्रा और डी आई से संबंधित आपके क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये आपका मैथमेटिक्स का Syllabus हो गया। अब बारी आती है आपकी, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपकी NWDA JE UDC LDC की आपकी Salary क्या रहेगी। तो Salary के बारे में अगर बात करें तो जेई हिंदी ट्रांसलेटर और जूनियर अकाउंट ऑफिसर की आपकी Salary वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से शुरू होगी और एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक की आपकी Salary रहेगी। इसमें लेवल आपका फोर लगेगा, पे लेवल। अब बारी आती है आपकी यूडीसी और स्टेनोग्राफर की, पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक आपकी Salary होगी, पे लेवल आपका फोर लगेगा इसमें। एलडीसी की Salary के बारे में अगर बात करें तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक आपकी क्या पर मंथ के हिसाब से Salary होगी, लेवल आपका टू लगेगा इसमें। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसमें हमने डिस्कस किया कि अभी एक भर्ती आई हुई है NWDA में, यानी राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी के अंतर्गत ये भर्ती है और इसमें बहुत सारे पदों पर भर्ती है। और साथ ही मैंने आपको बताया कि NWDA का आपका जो Selection Process है वो क्या रहेगा, NWDA का आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या होगा, NWDA की Salary क्या होगी, NWDA का आपका Syllabus क्या होगा, और भी बहुत सारी बातें जो कि आपके मन में डाउट नहीं थी वो सारी बातें मैंने यहाँ पे क्लियर कर दी है। आशा करता हूँ मैंने आपको जो जानकारी दी वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाली जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी देख सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।